आज हैं मैं आज आपको special birthday party में लेके चलता हूँ हम उनकी birthday के लिए लिकल चुके हैं और उनका घर इतना पास भी नहीं है और इतना दूर भी नहीं है मेरे पापा गाड़े राइफ कर रहे हैं और साथ-साथ शूट भी कर रहे हैं उन्होंने दो से तीन बार हमें फोन कॉल भी कर दी है वो हमारा बेचैनी से इंतजार कर रहे है यह बहुत खुशी है कि मैं एक डिफरेंट पार्टी में जा रहा हूँ और आप से ही सारी बातें शेयर कर रहा हूँ फ्रेंड्स आपको कही भी जाने की जल्दी हो तो प्लीज गाड़ी सेफली ड्राइव करें फ्रेंड्स मैं उनकी बिल्डिंग के बाहर पॉन्च चुका हूँ यह उनका घर है उनका घर एट फ्लोर पर था तो चले आज यह मेरे साथ खालिद भाई से मैं आपकी मुलाकात करवाँगा जिनका तालुक इंडिया हैदराबाद से है मैं उनके साथ दूसरे परदेशियों की भी आपसे मुलाकात करवाँगा और एक खास बात आपको बता दू कि यह सब अपने माबाप से बहुत दूर यहाँ पे हैं इसलिए आद में इनकी खुशियों मैं शामिल हुआ हूँ सो फ्रेंड्स यह है एक बर्ड़े पाटी और मैं केक ले आया हूँ लेट सेलिबरेट यह खालिद भाई के लिए हम केक लाए थे और स्पेशल उनका नाम भी लिखवाया था चले खालिद भाई केक कटेंगे ले हैपी बर्ड़े टो यू तैंक यू हैपी बर्ड़े टो यू हैपी बर्ड़े डीज खालिबरेट यू तालिया नहीं आपको मिलाता हूँ ये खालिद भाई है, थैंक यू फूर इन्वाइटिंग, मैं आपको परदेशी भाईों से मिलातू हूँ, ये है मिर्जा इमरान भाई, ये स्पेशलिस पार्टी को सेलिबरेट करने के लिए आये हैं और इनका तालूग पाकिस्तान से है, ये है मुस्तकीम भाई, और इनका तालूग बंगलादेश थे हैं, फ्रेंज ये सब परदेशी भाई, एक दूसरे की हर खुशी में शामिल होते हैं, परड़े पाटी में मूपे केक लगाने का वक्त आ गया था, और मेरी मारी भी आगी थी, मुस्तकीम भाई के हाथ में केक था, और मैं उनसे चुपता जा र रहते हैं, अपने घरवालों से बहुत दूर, और उन्होंने मुझे फैमिली परसन समझ के बुलाया, फ्रेंज केक खतम हो चुका है, उन्होंने केफ सी ओडर किये, वो खाऊंगा अब में, फ्रेंज आपको खाना है, तो आज है मेरे से, खूब मज़ा करेंगे, यमी, कब तक मुझे काफी भूग लग चुकी थी, आप खाएंगे, मज़ेदार, फ्रेंड्स ये है पर्देशी भाईयों की छोटी सी दुनिया, जहां ये अपनी तनहाई को अपने दिल में छुपाए, मुस्कुराते रहते हैं, तो पर्देश में रहता है, वो ही इस दर्द को समझता है, मुझे इस बात की बहुत खुशी है, कि आज मैं इनकी फैमिली का हिस्सा बना हूँ, फ्रेंड्स ये इमरान भाई सबसे ज़्यादा शरारती है, देखे इन्होंने अपनी प्लेट कैसे भर लिये, मैं बिस्तर पे बैट के राम से खा रहा था और वो सब एक दूसरे से महबत बांट रहे थे, प्रेंड्स आप उनकी इस खुशी के पीछे कहीं चुपी उदासी देख सकते हैं, अगर आपका भी कोई प्यारा दूर किसी कंट्री में रहता है, तो आप उनसे कॉंटेक्ट रखें, खुशी में दो बोल बोलें और उदा आप हैं, ना बेहन बाई, और ना है उनके प्यारे बच्चे, लेकिन फिर भी वो दिन राते करके, खुन पसीना बहा कर, मजदूरी करके, अपने प्यारों के लिए खुशियां खरीबते हैं, और हर वक्त मुश्कुराते रहते हैं, फ्रेंड्स मेरी आने वरी वीडियो को जिसमें और टॉपिक्स पे भी पार्ट करेंगें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और हाँ, बेल आइकन को दबाना मुद भूलना, लव यो आल, बाई बाई